नमस्कार दोस्तों, मेरे द्वारा चैनल पर जो चीज़ें पिछले वीडियो में बताई गई वो एकदम 100% सत्य निकली और इसीलिए मैं बार बार कह रहा हूं कि चैनल को आप सब्सक्राइब करके रखिए। बहुत बड़ी अपडेट है स्कूल आवंटन को लेकर सचिव सर की तरफ से ऑफिशियल आदेश जारी हुआ है। जी हाँ, ऑफिशियल पत्र जारी हो चुका है। मैंने आपको सुबह ही मीटिंग दे दी थी कि आपको जानकारी दे दी थी कि आज डीजी मैम की व अन्य शिक्षा विभाग के बड़े अधिकारियों की मीटिंग है और मीटिंग के बाद एक बड़ा पत्र आपको देखने को मिल सकता है और उसी क्रम में दोस्तों ऑफिशियल पत्र आ चुका है। हालांकि ये पत्र कल की डेट में ही तैयार किया गया है, 21/5/2024 का ही है, लेकिन मीटिंग के बाद ये पत्र आज अभी अभी सार्वजनिक हुआ है। सचिव उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद प्रयागराज की तरफ से समस्त जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी उत्तर प्रदेश को यह पत्र जारी हो चुका है अभी अभी। अगर इसका आप विषय चेक करेंगे तो यहाँ पर देखिए बताया गया है कि मानव संपदा पोर्टल पर विद्यालय नामांकित छात्र छात्रा, शिक्षकों, शिक्षा मित्रों एवं अनुदेशकों का विवरण अवधित किए जाने के संबंध में, यानी कि आपके विद्यालय आवंटन को लेकर जो प्रक्रिया है वो शुरू हो चुकी है। आप देखिए साफ शब्दों में यहाँ पर कहा गया है कि ये देखिए, कृपया उपर्युक्त विषय अवगत कराना है कि 12,460, यहाँ पर देखिए 12,460 सहायक अध्यापक भर्ती प्रक्रिया के अंतर्गत चयनित अभ्यर्थियों के ऑनलाइन विद्यालय आवंटन की कार्यवाही संपादित की जानी है। ये देखिए, विद्यालय आवंटन की कार्यवाही संपादित की जानी है। अभ्यर्थियों के ऑनलाइन विद्यालय आवंटन प्रक्रिया से पूर्व मानव संपदा पर विद्यालय नामांकित छात्र छात्रा, कार्यरत शिक्षक, शिक्षा मित्र एवं अनुदेशक का विवरण को अध्यवधित यहाँ पर किया जाना अपरिहार्य है। ये डेटा इसलिए एकत्रित किया जा रहा है ताकि जो मानव संपदा की ऑफिशियल वेबसाइट है, एनआईसी की ऑफिशियल वेबसाइट पर ये डेटा पूरा हो जाए कि किस विद्यालय में कितने छात्र हैं, कितने मौजूदा हालत में शिक्षक हैं या शिक्षा मित्र हैं या अनुदेशक हैं। ये सभी चीज़ें अगर क्लियर होंगी तो पता चलेगा वहाँ पर कितनी सीटें हैं और उन्हीं विद्यालयों को आपके समक्ष प्रस्तुत किया जाएगा जहाँ पर शिक्षक की आवश्यकता होगी और फिर आप विद्यालय को सेलेक्ट कर पाएंगे। तो विद्यालय आवंटन के प्रथम चरण की कार्रवाई जो है वो शुरू हो चुकी है। प्रथम चरण की कार्रवाई यानी कि आपके लिए विद्यालय खोजने की जो कार्रवाई है वो शुरू हो चुकी है। और मैंने आपको जैसा कि बताया था, एक डेट आपको बताई थी कि इस डेट को विद्यालय आवंटन हो जाएगा, वो डेट भी यहाँ पर क्लियर है, अभी आपको दिखाते हैं। ये देखिए यहाँ पर, इसके बाद यहाँ पर देखिए बताया गया है।
मानव संपदा पोर्टल पर शिक्षक, विद्यालय, छात्र छात्रा का विवरण यहाँ पर अद्यविदित नहीं होने के कारण ऑनलाइन विद्यालय आवंटन प्रक्रिया में अत्यधिक कठिनाई होती है। यानी कि जो विद्यालय है उसमें छात्र छात्रा की संख्या जो है, शिक्षक की संख्या जो है, अनुदेशक की संख्या जो है, शिक्षा मित्र की संख्या अगर पूरी तरह से नहीं अपडेट होती है तो विद्यालय आवंटन करने में, कार्यवाही करने में विलंब हो रहा है। इसलिए होता है क्योंकि जब रिक्त पदों का डेटा नहीं पता है तो कैसे पोस्टिंग हो जाएगी। तो इसीलिए यहाँ पर कहा गया है कि कठिनाई होती है कि कहाँ पर कितने पद खाली हैं पता नहीं चल पाते हैं, और इसी कारण से प्रक्रिया बाधित होने के साथ साथ अनावश्यक विलंब भी हो रहा है। प्रक्रिया प्रारंभ होने के उपरांत आप द्वारा अवगत कराया जाता है कि मानव संपदा पोर्टल पर अद्यतन विवरण अपडेट नहीं किया गया है, जबकि इस हेतु आपको पर्याप्त समय प्रदान किया जाता है। उक्त स्थिति में आपसे अपेक्षा की जाती है, ये बीएसए से बात की जा रही है कि मानव संपदा पोर्टल पर आप द्वारा बंद विद्यालय, यहाँ पर देखिए सबसे पहले बंद विद्यालय, एकल विद्यालय, ग्रामीण नगर क्षेत्र में अवस्थित विद्यालय, शिक्षक की संख्या, ये देखिए यहाँ पर शिक्षक की संख्या, शिक्षा मित्र अनुदेशक की संख्या की अनिवार्य रूप से निर्धारित समय अवधि में मानव संपदा पोर्टल पर यहाँ पर अद्यविधिक किया जाएगा। यहाँ पर मुख्य जो आपको विद्यालय मिलने वाले हैं उनका जो डेटा यहाँ पर देखिए क्या इकट्ठा किया जा रहा है कि जो बंद विद्यालय हैं वो प्रमुख रखे जाएँगे। सबसे पहले जो आपके समक्ष विद्यालय दिखने वाले हैं वो बंद विद्यालय दिखने वाले हैं। उसके बाद बंद विद्यालय मतलब समझते हैं, बंद विद्यालय मतलब जहां पर केवल शिक्षा मित्र ही इंचार्ज हैं, एक ही शिक्षा मित्र हैं, वही इंचार्ज हैं, वही पढ़ा रहे हैं, वही सब कुछ कर रहे हैं। ये विद्यालयों की स्थिति इस समय है भी कि ज़्यादातर विद्यालय एकल ही पड़े हुए हैं, बंद ही पड़े हुए हैं, ठीक है, बंद की ज़्यादा संख्या। उसके बाद एकल विद्यालय, एकल विद्यालय मतलब या तो वहां पर कोई एक हेड है या कोई एक शिक्षक है जो इंचार्ज बना हुआ है, ठीक है। तो ये दो विद्यालय प्रमुख तौर पर आपके समक्ष रखे जाएंगे और इनकी स्थिति बहुत, इनकी जो संख्या है वो बहुत ज़्यादा है, क्योंकि पिछले पाँच छः सालों से आप सभी को पता है कोई भी भर्ती नहीं आई है, तो इनकी संख्या बहुत बढ़ गई है। तो ज़्यादातर बारह हज़ार चार सौ साठ Shikshak Bharti में चयनित लोगों को यही विद्यालय मिलने वाले हैं, ठीक, इसलिए इनको प्रमुख रखा गया है और यही आपके समक्ष दिखाई भी पड़ेंगे सामने, ठीक है। फिर उसके बाद ग्रामीण नगर क्षेत्र में या अव्यवस्थित जो विद्यालय हैं जहां पर शिक्षकों की संख्या, शिक्षा मित्रों की संख्या है केवल बहुत कम है, बहुत कम है, ठीक है, ऐसे विद्यालयों को अनिवार्य रूप से यहाँ पर जरूर से जरूर फीड किया जाए। ऐसे लोगों विद्यालयों की संख्या जरूर से जरूर मानव संपदा पोर्टल पर फीड की जाए, ये यहाँ पर बताया गया है। तो कार्रवाई शुरू हो चुकी है। अब देखिए बताया जा रहा है, अतः आपको निर्देशित किया जाता है कि मानव संपदा पोर्टल को अद्यवधिक किए जाने के संबंध में निम्नलिखित कार्रवाई करना आपको सुनिश्चित करना है। ये कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट हैं, ये आपको जरूर से जरूर अपडेट करना है। विद्यालय का नाम आपको अपडेट करना है, विकास खंड का नाम अपडेट करना है, यूडाइस कोड का सही अंकन करना है, क्योंकि जो विद्यालय आवंटन होगा उस समय ये चीजें महत्वपूर्ण होती हैं। विद्यालय का नाम भी लिखा होगा, विद्यालय खंड का, विकास खंड का नाम भी लिखा होगा और यूडाइस कोड भी वहां पर लिखा होगा। ठीक है, आपके लेटर में भी चीजें छपकर आएंगी जब आपका विद्यालय आवंटन कर दिया जाएगा। सेकेंड पॉइंट है, विद्यालय का प्रकार ग्रामीण अथवा नगरीय क्षेत्र का है, ये भी सही आकलन करना है। विद्यालय में अद्यतन नामांकित छात्र संख्या का सही आकलन करना है कि वास्तविक तौर पर कितने छात्र हैं, नामांकित छात्र कितने हैं। विद्यालय में कार्यरत सहायक अध्यापक कितने हैं, प्रधान अध्यापक, शिक्षा मित्रों की संख्या कितनी है, अनुदेशक की संख्या कितनी है, सही आकलन करना है। बंद एवं एकल विद्यालय का चिन्हांकन करते हुए मानव संपदा पोर्टल पर विवरण अपडेट किया जाना बहुत जरूरी है। विद्यालय में कार्यरत शिक्षकों के पद, नाम एवं कैडर का सही आंकन भी यहाँ पर किया जाना बहुत ही जरूरी है दोस्तों। ठीक है, इसके बाद देखिए, इसके बाद कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट और कहे गए हैं, यहाँ से आपको चीजें स्पष्ट हो जाएंगी कि कब विद्यालय आपको मिलने वाला है। सातवां पॉइंट है, संविलियन प्रक्रिया में यह सुनिश्चित कर लिया जाए कि विद्यालयों का संविलियन सही किया गया है तथा संविलियन विद्यालयों का यूडाइस कोड ध्यानपूर्वक सही अंकित किया जाए। संविलियन प्रक्रिया के कारण संविलियन विद्यालयों में उच्च प्राथमिक विद्यालय में एक प्रधानाध्यापक तथा प्राथमिक विद्यालय में एक प्रधानाध्यापक होने की दशा में प्राथमिक विद्यालय में कार्यरत प्रधानाध्यापक को सहायक अध्यापक उच्च प्राथमिक विद्यालय अंकित किया जाए, ये भी यहाँ पर कहा गया है। अब उक्त के संबंध में आपको निर्देशित किया जाता है कि समस्त जो कार्रवाई है उपरोक्त अनुसार दिनांक 30/5/2024 तक प्रत्येक दशा में अनिवार्य रूप से पूर्ण करना सुनिश्चित करें। मानव संपदा पोर्टल पर विवरण अद्यवधिक नहीं होने की दशा में आपके जनपद में अभ्यर्थियों को विद्यालय आवंटित नहीं किया जा सकेगा। साफ कहा जा रहा है कि अगर आप विवरण नहीं प्रस्तुत करेंगे तो आपके जनपद में जो आपके चयनित शिक्षक हैं 12,460 के, उनको विद्यालय आवंटन नहीं किया जा सकेगा, जिसका संपूर्ण उत्तरदायित्व तो आपका ही होगा। आप उक्त कार्य अत्यंत महत्वपूर्ण है, अतएव व्यक्तित्व यहाँ पर जो आपका ध्यान अपेक्षित करना सुनिश्चित किया गया है। सुरेंद्र कुमार तिवारी सर, सचिव उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद प्रयागराज की तरफ से यह लेटर प्रेषित किया गया है। आप देखिए साफ तौर पर, ठीक है, तो ये आदेश आया है। तो कुल मिलाकर यहाँ पर जो डेटा है वो एकत्रित होना है 30/5/2024 तक। और मैंने आपको क्या जानकारी दी थी कि 4 तारीख को लोकसभा चुनाव का आदेश आना है, यानी कि उस पर सीटों को जो जीत हार का फैसला है वो आना है। और 4 जून को फैसला आने के बाद 5 जून से 20 जून के बीच में विद्यालय आवंटन हर हाल में हो जाएगा। एकदम 100% सही न्यूज़ है दोस्तों, और ये एकदम कंफर्म हो चुका है, क्योंकि जो ऑफिशियल वेबसाइट पर डेटा है वो फीडिंग का कार्य 30/5 तक हो जाएगा, क्योंकि 30/5 तक एनआईसी की जो मानव संपदा पोर्टल है उस पर यह डेटा फीड कर दिया जाएगा और उसके बाद एनआईसी इस प्रक्रिया को वेरीफाई कर लेगी और जो विद्यालय एकल है या बंद है उनको देख लेगी और उसके हिसाब से वो समक्ष आपके आएँगे। उसके लिए जो भी कार्रवाई है, पोर्टल की कार्रवाई, वो कंप्लीट कर ली जाएगी। और 4 जून के बाद यानी कि 5 जून से 20 जून के बीच में, और उम्मीद यही है कि बहुत पहले ही 5 जून के 5 जून, 6 जून, 7 जून में ही आपको आदेश देखने को मिल जाएगा। दूसरा आदेश देखने को मिल जाएगा सचिव सर का कि इस तारीख को सुबह 10 बजे से आपके बीएसए कार्यालय में विद्यालय आवंटन करवाया जाएगा, आपको समस्त लोगों को वहां पर पहुंचना है। ठीक है, तो ये दूसरा आदेश आने वाला है। तो बड़ी अच्छी अपडेट है कि कार्रवाई शुरू हो चुकी है। आज की जो मीटिंग है वहां पर बड़ी सफलता और बड़ी खुशखबरी निकल कर आई है कि 30 तक समस्त रिक्त पदों का डेटा एकत्रित हो जाएगा और उसके बाद जो है विद्यालय आवंटन का आदेश आ जाएगा दोस्तों। तो एक अच्छी अपडेट है, बड़ी अपडेट है। अभी भी कह रहा हूं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अब समय समय पर बहुत सारे आदेश आने वाले हैं, बहुत सारी latest update आने वाली है। हर अपडेट को पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। 30 तक इंतजार करना है, 30 के बाद आदेश, अगला आदेश आएगा आवंटन को लेकर, जिसमें आपको अपने बीएसए कार्यालय में उपस्थित होना होगा।